साथियों, बचपन में हमारे स्कूल में सुबह की एक प्रेयर हुआ करती थी, प्रार्थना हुआ करती थी, तेरे पूजन को भगवान बनावे मंदिर आलीशान। जी हाँ, मंदिर की कितनी बड़ी महत्ता, कितनी बड़ी इसकी मान्यता, लेकिन मंदिर क्या क्या वहाँ पर कोई ऊर्जा ऐसी आई जो ऊपर से आई? नहीं, उसको हमने क्रिएट कर दिया। हमने अपनी जो हमारी बॉडी की एनर्जी थी साथियों, उससे हमने वहाँ पर एनर्जी को वहाँ डेवलप कर दिया और वहीं क्रिएट हो गई एक अद्वितीय एनर्जी। इसी को कहते हैं मंदिर। हर घर में मंदिर बनाने की परंपरा रही है, छोटा सा मंदिर बने या बड़ा बने, बने उसको हमेशा हम कहते हैं पूजा स्थान। कैसा पूजा स्थान, कहाँ बने, घर में कैसे बने और क्या-क्या सावधानियाँ रखें, इसके ऊपर साथियों मंदिर पर, भगवान पर भी क्यों लग गए, कितने सारे क्यों। गुंबद पूजा स्थान में गुंबद बनाए या नहीं बनाए तो क्यों, नहीं बनाए तो क्यों। मंदिर में, अपने घर के मंदिर में पूजा स्थान में धूप अगरबत्ती जो जलाएं या ना जलाएं, जलाएं तो क्यों, ना जलाएं तो क्यों, जल वहां पर रखें या नहीं रखें, रखें तो क्यों, नहीं रखें तो क्यों। साथियों, क्यों की लाइन लग गई मेरे सामने और इसी चीज़ ने मुझे मोटिवेट कर दिया कि एक वीडियो बना डालूं मैं पूजा स्थान के बारे में। जितनी बातें आपके मन के अंदर आ रही हैं उन सब का आपको निदान दे दूं, जवाब दे दूं। जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आप सब श्रद्धालुओं के लिए है जो कि उस परम पिता परमात्मा की पावर को, उसकी शक्ति को पहचानते हैं और नमन करते हैं उसको हमेशा दिल से।
अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त सेलिब्रिटी Vastu Consultant, वास्तुशास्त्र के एनसाइक्लोपीडिया डॉक्टर आनंद भारद्वाज।
नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पर, जिसमें हम बातें करते हैं वास्तुशास्त्र के डिफरेंट डिफरेंट पहलू के बारे में। और आज का टॉपिक है हमारा बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट, जिसमें हम लेंगे क्यों, कितने सारे क्यों पूजा स्थान बनाते हैं, पूजा स्थान में और जो मंदिर होता है उन दोनों में, मंदिरों में पूजा स्थान में अंतर क्यों, घर का मंदिर जो है कहाँ पर बनाना चाहिए और क्यों बनाना चाहिए, ये भी हमने आपको बताया था, लेकिन फिर से आज ले रहे हैं सवाल क्यों। सबसे पहली बात तो गुंबद जो है पूजा स्थान में होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। साथियों, एक बार ध्यान से नोट कर लेना, एक Vastu Consultant, एक पंडित जी, एक पुजारी या एक मतलब कोई अपने इसके ज्ञानी महात्मा कहते हैं कि पूजा स्थान जो आपके घर में होता है उसके ऊपर गुंबद नहीं होना चाहिए।
दूसरे कहते हैं होना चाहिए, तीसरे कहते हैं नहीं होना चाहिए, चौथा कहता है आधा होना चाहिए, कोई कहता है छत होनी चाहिए, कोई कहता है खुला होना चाहिए, वहाँ से ऊर्जा मिलेगी, तरह तरह की बातें। आज मैं आपके सामने ये सब फैक्ट रखूंगा कि सच्चाई इसकी क्या है, क्योंकि मैं हर चीज़ को चेक करता हूँ अपने मीटर से, सेंसर से, स्कैनर से। मेरे पास बहुत एडवांस टेक्नोलॉजी है ऊर्जाओं को चेक करने की। मैं जब भी कोई चेंज करता हूँ तो सबसे पहले उसकी एनर्जी को चेक करता हूँ कि मैं प्लस में गया या माइनस में गया, मेरा भला हुआ या नहीं हुआ। सबसे पहले आप देख रहे हैं जो मंदिर, हम क्या करते हैं बहुत बार अपने घर के प्रांगण में, घर के बाहर कई बार हम मंदिर बना दिया करते हैं। अगर आपने घर के बाहर प्रांगण में अगर आपने बनाया है कोई मंदिर, तो उसके ऊपर ये गुंबद नहीं होना चाहिए। अगर घर के अंदर भी बना रखा है आपने और वहाँ से अगर बाहर दिखाई दे रहा है, सड़क पे चलते हुए आदमी को दिखाई पड़ रहा है, रोड पे चलने वालों को दिखाई दे रहा है गुंबद, तो वो समझ आएंगे ये मंदिर है, तब वहाँ पे गुंबद नहीं होना चाहिए। अब आप पूछेंगे क्यों? जी हाँ, क्यों? इसलिए क्योंकि होता क्या है कि बहुत बार जो है बहुत से श्रद्धालु या बहुत से लोग, हमारी बहुत बड़ी पॉपुलेशन अपने जो है जो नेगेटिव ग्रह होते हैं उनको उतारने के लिए, शनि, राहु, केतु और पता नहीं किस किस को उतारने के लिए या मन्नतें मांगने के लिए, या किसी के घर में कोई बीमार पड़ा हुआ है, किसी का हस्बैंड शराब पी के दंगा करता है, हंगामा करता है, बच्चे बीमार पड़े हैं, किसी को कैंसर हुआ, किसी के बच्चे फेल हो रहे हैं, मुसीबत दुनिया भर की। तो होता क्या है कि हम जो है भगवान से एकदम से विश करना शुरू कर देते हैं। अब अगर आपके घर के अंदर कोई मंदिर आपने बालकनी में या कहीं बना रखा और उसके ऊपर आपने अगर गुंबद बना रखा है, प्रॉपर आपने शेप दे रखी है मंदिर की बड़ी श्रद्धा से, तो ये मान के चलना रास्ते चलते हुए लोग वहाँ पर विश करना शुरू कर देंगे, जो कि ठीक नहीं है। वो बाहर के दुख हमारे घर में क्यों आए? इसलिए मंदिर का जो गुंबद बनाते हैं वो नहीं होना चाहिए अगर बाहर विजिबल है। अब घर के अंदर अगर आप मंदिर बनाते हैं, आपके घर में आपने बना रखा छोटा सा मंदिर है, लकड़ी का आता है, बहुत सी चीज़ों का बना हुआ आता है, मार्बल का भी बनता है, लेकिन उसके ऊपर गुंबद होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? इसका भी रीज़न है। आप जहाँ पर मंदिर जहाँ बनाया आपने अपने घर का, आप फ्लैट में रहते हैं तो उसके ऊपर लोग जो है पाँव लेके चलते हैं, जूता झाड़ू रखते हैं, उसके ऊपर कोई सोता उठता बैठता है। और अगर आपने अपनी कोठी बना रखी है तो उसकी छत पर कुछ ना कुछ पड़ा होगा, कोई पाँव लेके चलेगा, वहाँ पे कोई गंदगी होगी, कुछ और होगा। तो हम क्या करते हैं, ये एक तरह से ये मानना कि हमारे परंपरा के अंदर और हमारे शास्त्रों के हिसाब से एक फॉल्स सीलिंग है मंदिर की, हमारे पूजा की एक फॉल्स सीलिंग है, ताकि जब कोई ऊपर कोई भी नेगेटिव चीज़ ऊपर आती है तो उसका इम्पैक्ट नीचे तक नहीं आए। ये इसका कारण है। मुझे लगता है समझाया मैंने ध्यान से। दूसरी बात, ये जो गुंबद बनता है ना इसके ऊपर, ये एक तरह से पिरामिड होता है, पिरामिडल होता है, कोनिकल होता है। जितने भी धार्मिक स्थल दुनिया के अंदर हैं, मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, जितने भी चर्च, गिरजा, पगोड़ा, जितने भी हैं सबके सब, सबके ऊपर आपने देखा कि उसके ऊपर गोलाकार आकृति होती है, उसको कहते हैं हम एनर्जी प्रोसेसर। नेगेटिव एनर्जी अंदर आती है तो वो सीधे वहाँ से बाहर निकल जाती है। तो उस कारण से भी आपके जो है जो मंदिर बनाते हैं घर में, उसके अंदर छोटा सा एक गुंबद होना चाहिए, उसमें पिरामिड होना चाहिए।
अब आता है, आती है बात इस बात की, ये आता है सवाल, ये आता है कि जब हमने अपने घर के अंदर मंदिर बनाया तो ठीक है, आपने कहा भारद्वाज जी के मंदिर को रखो ईशान कोण में, नॉर्थ ईस्ट में रखो, रख दिया हमने, ठीक है, अच्छा किया। मैं आपको दिखाता हूँ कि ये जो पूजा स्थान है किस तरह से कहाँ पर बनाए जाते हैं घरों के अंदर। ये देखिए, ये एक लेआउट प्लान है, आशियाना क्रिएशंस यमुनानगर के सौजन्य से आपके सामने दिखा रहे हैं। देखिए पूजा स्थान, यहाँ मंदिर आपको दिखाई दे रहा होगा, काफ़ी बड़ा लिखा हुआ है। देखिए मंदिर यहाँ पर काफ़ी बड़ा लिखा हुआ है। ये जो पूजा स्थान है, एक्चुअली ये जो घर है ये नॉर्थ फेसिंग है, पूजा स्थान इसका आया हुआ है ईस्ट में, ये भी नॉर्थ ईस्ट का पार्ट है। अब क्या होता है कि जब हम मंदिर बनाते हैं तो हमने आपको हमेशा कहा है कि हमेशा नॉर्थ में, ईस्ट में, नॉर्थ ईस्ट के बीच में कहीं मंदिर को आना चाहिए, पर इसका मतलब ये नहीं कि बिल्कुल कोने में ही डाल देंगे आप। अब इस मंदिर के अंदर जब हम यहाँ पर पूजा स्थान बनाया, हमने इस मंदिर को बनाया, तो इसमें हमें हम जोत जलाएं ना जलाएं, साथ ही बिना जोत जलाए तो वहाँ पर आप ना तो आरती कर सकते हैं ना पूजा कर सकते हैं, कोई भी कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। अब हमें यहाँ पर अग्नि का इस्तेमाल करना होगा इस पूजा स्थान में। एक और दिखा रहा हूँ आपसे, शेयर कर रहा हूँ मैं, एक और ड्राइंग मेरे पास है, ये देखिए, ये भी एक ड्राइंग है। इस लेआउट के अंदर आप देख रहे हैं कि इसमें जो पूजा स्थान है यहाँ बनाया गया, वो अलग से छोटा मकान है, छोटा प्लॉट है, नहीं बन पाया। देखिए छोटा सा जो पूजा स्थान है यहाँ बनाया हुआ है, ये इसमें पूजा स्थान लिखा हुआ है और यहीं पर जो है पूजा करेंगे परिवार के लोग बैठकर। इसका अर्थ क्या होता है, मैं इंडिकेशन देना चाहता हूँ कि ये ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपने वहाँ पे अगर पाँच फुट का, दस फुट का, बीस फुट का कमरा बनाया आपने पूजा के लिए, वो बनाया पूजा स्थान बनाने के लिए, तभी आपको बेनिफिट मिलेगा, ऐसा नहीं है। पूजा का स्थान जो है छोटा सा है, बड़ा है, बहुत बड़ा है, ऊर्जा बराबर मिलती है साथियों, ऊर्जा में कमी नहीं आती कभी भी, क्योंकि ऊर्जा जनरेट होती है हमारी श्रद्धा से। अब देखिए पूजा स्थान नॉर्थ में और ईस्ट में, नॉर्थ ईस्ट में जब बनाएंगे तो वहाँ पर आपको पता है कि अग्नि नहीं होनी चाहिए, और जब वहाँ पे अग्नि नहीं होनी चाहिए और हम वहाँ पर जो है जोत भी जलाएंगे, धूप अगरबत्ती जलाएंगे। अगरबत्ती पर मेरा आगे वीडियो आने वाला है बहुत जल्दी, जलाएं ना जलाएं वो दूसरा टॉपिक है। अभी क्या है, धूप के बारे में आता है। अब इसका आपको बताते हैं कारण क्या होता है। जब भी पूजा स्थान आप बनाते हैं तो हमेशा पूजा स्थान में आपको देखिए, अब ये आया वो पॉइंट जहाँ पर मैं आपको लाना चाहता था। इसमें देखिए ये जो पूजा स्थान है, ये पूजा स्थान घर के अंदर है, मंदिर है घर का। इसमें आप देख रहे हैं कि ऊपर जो है, इसके ऊपर आपने देखा कि यहाँ पर इसका गुंबद बना हुआ है, ठीक है, गुंबद बिल्कुल ठीक है। अब आती है बात कि इसमें धूप अगरबत्ती, धूप अगरबत्ती साथियों देखो ये जोत यहाँ जल रही है, जोत इधर जल रही है और इसके साथ साथ आप ये भी देखिए कि एक जल का पात्र यहाँ रखा हुआ है। अब यहाँ पे सारी कहानी शायद आपको समझ में आ गई होगी। अब क्योंकि पूजा स्थान को नॉर्थ ईस्ट में होना चाहिए, ईशान कोण में होना चाहिए, जल का स्थान होता है, वहाँ पे कोई भी गर्म चीज़ नहीं होनी चाहिए, अग्नि नहीं होनी चाहिए। और जब वहाँ पर हम अग्नि यूज़ करेंगे, नहीं करेंगे तो हमारा पूजा स्थान वहाँ पर शायद ढंग से पूजा नहीं कर पाए, तो वहाँ पर हमें जो है जोत अगरबत्ती धूप वहाँ पे जलानी पड़ेगी। जब हम जोत अगरबत्ती धूप जलाएंगे तो अग्नि स्थान वहाँ पर बन जाएगा हमारे ईशान कोण के अंदर। जब अग्नि वहाँ पर आ जाएगी तो इसको बैलेंस करने के लिए, इसी को बैलेंस करने के लिए जो बनाया गया है साथियों, वो बनाया गया है आ, जल। देखिए ये अग्नि है और ये हमारा जो है ये जल है, दोनों को जब बैलेंस किया। अब देखिए इसमें ध्यान एक बात पर दे देना आप, जब हमारा पूजा स्थान नॉर्थ ईस्ट में ईशान कोण में है और हमारा फेस पूजा करते समय ईस्ट में कर रहे हैं, पूरब में कर रहे हैं, तो जो अग्नि है हमारे ये राइट हैंड पर आ रही है, ये हमारा जो है इधर का अगर देखा जाएगा तो यहाँ पर अग्नि होगा, अग्निकोण हो जाएगा इस पूजा स्थान का अग्निकोण, और ये हमारा जो है ये हमारा हो जाएगा ईशान। ईशान का मतलब ये हो गया इस, इस ये जो हमारा पूजा स्थान है ये इसका हमारा इसका नॉर्थ पार्ट हो गया और ये इसका साउथ पार्ट हो गया। तो इसको बैलेंस करने के लिए अब आपके समझ आया कि गुंबद भी होना चाहिए। अगर छोटा मंदिर बनाया बाहर से विजिबल होता है तो गुंबद बिल्कुल नहीं होना चाहिए। यहाँ तक कि जो बड़ी बड़ी फैक्ट्री हैं, जैसे कि मतलब बहुत जो बड़े बड़े उद्योगपति हैं, वो बहुत बार उनका जो पाँच एकड़ दस एकड़ बीस एकड़ का उनका जो है इंडस्ट्रियल प्लॉट होता है। आपने देखा गेट में घुसते सबसे पहले मंदिर होता है, वो मंदिर पब्लिक मंदिर होता है एक तरह से। वहाँ पे सौ दो सौ पाँच सौ हज़ार दो हज़ार लोग वहाँ पर जो है श्रद्धा रखते हैं अपनी, और एक तरह से पब्लिक मंदिर बनता है। पब्लिक मंदिर के ऊपर भी गुंबद बनता है। अब अग्नि यहाँ और जल यहाँ हो गया ना बैलेंस। साथियों क्यों का जवाब देने के लिए ही तो डॉक्टर आनंद भारद्वाज आपके सामने आता है। आपके मन में जितने सवाल पक रहे हैं ना, पका रहे हैं आप, क्यों पका रहे हैं? क्योंकि कोई कोई आपको जो है किसी ना किसी तरह से घेरने की कोशिश करता है। आपको अगर औचित्य नहीं पता होगा, लॉजिक नहीं पता होगा, तो आप फंसते चले जाएंगे। और मेरे होते हुए आप क्यों फंसें? साथियों मुझे फॉलो करते हैं, मुझे पता है कि आपने मुझे, आप सब ने जितने लोग भी मेरे वीडियो को देख रहे हैं सबने मुझे सब्सक्राइब किया हुआ है ऑलरेडी, और जिसने नहीं किया वो आज ही करेगा। और क्योंकि अगला जो वीडियो आएगा वो आपसे छूटना नहीं चाहिए। बेल बटन ज़रूर दबा देना, बेल आइकन दबा देना, और साथ साथ जो है मेरा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसको आप शेयर करना मत भूलना, तुरंत कर देना इसको शेयर भी और साथ में लाइक भी। अगले वीडियो में फिर से आपसे मुलाकात करता हूँ, एक नया टॉपिक लेकर के आऊँगा, बहुत ज़्यादा बर्निंग टॉपिक होने वाला है अगला, उसको छोड़ना मत, भूलना मत। उसमें आपसे फिर साझा करूँगा अपने ज्ञान को जो मुझे पता है। तब तक के लिए दें आप मुझे इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद, thank you and take care.